बॉलीवुड में ड्रग्स की परतें एक एक करके खुल रही हैं, सीक्रेट कोड डिकोड हो रहे हैं, बड़े नाम बेनकाब हो रहे हैं।
एनसीबी की चैट में deepika padukone का नाम भी सामने आया। दीपिका क्वान कंपनी की मैनेजर से ड्रग्स मांग रही थी।
और इसी कड़ी में श्रद्धा कपूर का नाम भी सामने आया है। आज तक पर पावना डैम के बोटमैन ने खुलासा किया था कि श्रद्धा कपूर सुशांत की पार्टी में आज आती जाती थी, जहां ड्रग्स का दौर चलता था।
एनसीबी ने सुशांत के पूर्व मैनेजर जया साहा और श्रुति मोदी के अलावा आज करिश्मा को भी पूछताछ के लिए समन किया है। करिश्मा कई और राज से पर्दा उठा सकती हैं।
दीपिका, तुम्हारे पास माल है? करिश्मा, हाँ, लेकिन घर पर, मैं बांद्रा में हूँ। अगर तुम कहो तो मैं अमित से भिजवा सकती हूँ। दीपिका, यस प्लीज। करिश्मा, अमित के पास है, वो लेकर जा रहा है। दीपिका, हैश है ना? गांजा नहीं। करिश्मा, हाँ हैश है। दीपिका, तुम्हारे पास माल है? करिश्मा, हाँ, लेकिन घर पर, मैं बांद्रा में हूँ। अगर तुम कहो तो मैं अमित से भिजवा सकती हूँ। दीपिका, यस प्लीज। करिश्मा, अमित के पास है, वो लेकर जा रहा है। दीपिका, हैश है ना? गांजा नहीं। करिश्मा, हाँ हैश है।
मुस्तफ़ा शेख हमारे संवाददाता इस वक्त तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़ रहे हैं एनसीबी दफ्तर के बाहर से। वहीं हमारे संवाददाता अरविंद ओझा भी तमाम जानकारी के साथ हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सबसे पहले अरविंद, आपका रुख करते हुए तमाम खुलासे अब बड़े-बड़े नामों के हो रहे हैं, जिसमें खास तौर पर चार अभिनेत्रियों के प्राथमिक तौर पर नाम सामने आए हैं, उनके Whatsapp चैट से खुलासा हुआ है। एनसीबी अब इन चारों से कब तक पूछताछ कर सकती है, क्योंकि अभी तक तो जो लिंक है उनसे ही पूछताछ की ओर इशारा किया जा रहा है।
जी देखिए, जो सबसे पहले हमें जानकारी मिली है, सबसे पहले पूछताछ होगी अभिनेत्रियों की बात करें तो सारा अली खान से, रकुल प्रीत से, सिमरन खम्बाटा से और श्रद्धा कपूर से। आप बारी बारी से सभी को सम्मन भेजा जाएगा। इसी हफ्ते इन चारों से पूछताछ हो जाएगी, ऐसा हमारे जो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सोर्सेज हैं वो कह रहे हैं। आज शाम तक दो इन ये जो चार नाम है, इन चार नाम में से दो नामों को सम्मन भेजा जा सकता है। लेकिन अगर आज की बात करें तो आज जो पूछताछ होनी है वो काफी अहम पूछताछ हो रही है बॉलीवुड के ड्रग्स एंगल को लेकर। देखिए, आज जया शाह से पूछताछ हो रही है। जया शाह कौन है, कौन कंपनी में काम करती हैं। जया शाह के श्रद्धा कपूर के साथ ड्रग्स के चैट आए हैं, जया शाह के नम्रता शिरोडकर के साथ ड्रग्स के चैट आए हैं। इसके अलावा जया शाह का rhea chakraborty के साथ चैट था जिसमें वो सुशांत को सीबीडी ऑयल देने वाली बातचीत हो रही थी। लेकिन कल जया शाह से जब चार घंटे की पूछताछ हुई थी तो आज करिश्मा को सम्मन किया गया। करिश्मा कौन है? deepika padukone के साथ ड्रग्स की Whatsapp चैट थी जिसका कल खुलासा आज तक ने किया था। तो आज करिश्मा से पूछताछ होगी जो काफी अहम पूछताछ होगी। करिश्मा क्या कुछ बोलती है उसके आधार पर आने वाले दिनों में अगर वो खुलासा कर देती हैं तो बहुत मुमकिन है कि deepika padukone को भी आने वाले दिनों में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो सम्मन देकर पूछताछ के लिए बुलाए। लेकिन फिलहाल आज के पूछताछ पर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की फोकस है।
जी।
जया साहा, करिश्मा से पूछताछ होगी और इसके बाद आने वाले दिनों में यानी इसी हफ्ते सारा अली खान, सिमोन खम्बोटा, रकुल प्रीत सिंह और श्रद्धा कपूर से पूछताछ होगी।
जी। ठीक है, लौटेंगे अरविंद आपके पास। मुस्तफा शेख भी हमारे साथ मौजूद है एनसीबी के गेस्ट हाउस से। मुस्तफा, जिस बात का जिक्र यहाँ पर अरविंद कर रहे हैं कि किस तरह से ये जांच का दायरा बढ़ता जा रहा है, लेकिन सवाल ये भी है कि एक एक करके जो नाम व्हाट्सएप चैट्स के आधार पर सामने आ रहे हैं, कितने गंभीर और संगीन मामला इन लोगों के ऊपर ये बनता है, इन बड़ी हस्तियों के ऊपर बनता है?
जी बिल्कुल, और एक आप पूरा मामला उठाकर देखें तो कंजम्पशन को लेकर के बहुत बड़ा मामला बन रहा है। अभी तक एनसीबी का जो अभी तक रुख रहा है पूरी Sushant Singh Rajput drug case investigation को लेकर, तो कंजम्पशन के अगर इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस मिल जाते हैं, साथ ही साथ कोई शख्स आपके खिलाफ ये बयान देता है कि हाँ मैंने फला फला को ड्रग सप्लाई किया है, इतना आपकी गिरफ्तारी के लिए काफ़ी है। सेक्शन 27 ए एनडीपीएस एक्ट का काफ़ी अच्छे से नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो इस पूरे केस में इस्तेमाल करता आ रहा है और इसीलिए आप जब गेस्ट हाउस पर नजर डालेंगे आप, ये गेटवे ऑफ इंडिया के पास गेस्ट हाउस है जिसमें दिल्ली की जो एसआईटी टीम है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की वो आई हुई है। ग्राउंड फ्लोर पर इन्होंने जो ऑफिस है अपना वो मेक शिफ्ट ऑफिस बनाया हुआ है और वहाँ पर ही जया साहा और ऐसे कई अहम किरदारों से पूछताछ होगी। अब अहम बात कि क्या आज कोई और नया नाम सामने आ सकता है बॉलीवुड से जुड़ा, क्योंकि एक बहुत बड़ी कंपनी चलाती है जया साहा जिसमें बॉलीवुड के कई नाम जुड़े हुए हैं और उससे एक ये आप कह सकती हैं कि इन सभी लोगों को एटलीस्ट क्वेश्चनिंग के लिए तो जरूर बुलाएगी नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो।
ठीक है मुस्तफा, आपके पास लौटेंगे, लेकिन एक एक कर बॉलीवुड की हसीनाओं के नाम ड्रग कनेक्शन से जुड़ रहे हैं और शुरुआत rhea chakraborty से हुई, बाद में ये बात deepika padukone तक आ पहुंची है। बॉलीवुड की सात हसीनाएं अभी एनसीबी के रडार पर हैं।
और रिया के अलावा छह और ऐसी अभिनेत्रियां हैं जिनके नाम सामने आ चुके हैं, जिसमें deepika padukone, नम्रता शिरोडकर, सारा अली खान, श्रद्धा कपूर और राकुल प्रीत के नाम सामने आए हैं। सिमोन खंबाटा का नाम भी ड्रग्स मामले में सामने आ चुका है। फिलहाल यहां रुकेंगे एक छोटे से ब्रेक के लिए, फौरन होंगे हाजिर कुछ और खबरों के साथ। देखते रहिए आज तक।
नमस्कार, मैं हूं अंजना ओम कश्यप। हमें उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए Aaj Tak, और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।